हाँ जी, in this lecture we are try to understand what do you mean by data structure and why we required a data structure, right? So uh, यहाँ पे हम देखते हैं कि भाई डाटा स्ट्रक्चर की क्या रिक्वायरमेंट है और हम क्यों यूज़ करते हैं आपके पास, बिकॉज ये मोस्टली कॉमन क्वेश्चंस इंटरव्यू का होता है आपके पास। तो यहाँ पे ये देखिए आपको कि ये गिवन एक टेबल है कि आपके पास गिवन टेबल है। अब इस टेबल में मैं हमने आपके पास जैसे फोर एंट्री है, मान लो आपके पास ये वन थाउजेंड एंट्री आपके पास हो, क्या आपके पास ये वन थाउजेंड आपके पास रिकॉर्ड्स आपको सर्च करना है। तो यहाँ पे आपको क्या कैसे अप्रोच करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे ये आपके पास फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, अप टू वन थाउजेंड है। तो अगर आपको मान लो फाइव हंड्रेड है ना, फाइव हंड्रेड पे कोई रिकॉर्ड्स है, वो अगर आपको सर्च करना है तो ऑब्वियस बात है टाइम लगेगा आपके पास, बिकॉज ये जो रिकॉर्ड है ये आपके पास क्या है, है ना, रो वाइज है ना, आपके पास one by one, one by one आपको बोल रहा है सर्च करने के लिए। तो अगर 500 रिकॉर्ड सर्च करोगे तो क्या कितना टाइम लगेगा, ऑब्वियस बात है ज़्यादा टाइम लगेगा। जैसे अगर एक, एक रिकॉर्ड को अगर एक सेकेंड भी लग रहा है तो 500 सेकेंड आपके पास लगेगा। तो ऑब्वियस बात है क्या होगा आपके पास, टाइम कंज्यूमिंग, ठीक है। यानी ये जो गिवन आपके पास क्या है, गिवन टेबल आपके पास है, ठीक है। इस पे हम क्या करना चाहते हैं, ऑपरेशन, और वो भी टेबल आपके पास क्या है, with large amount of a table, maybe आपके पास वन लाख रो हो आपके पास, ठीक है। तो ह्यूज अमाउंट ऑफ ए आपके पास टेबल है। इसमें हमें क्या करना है, सम ऑपरेशन। ऑपरेशन कुछ भी हो सकता है, सर्च कर सकते हो इसमें, कोई डिलीट कर सकते हो, कोई इंसर्ट कर सकते हो आपके पास, या फिर कोई अपडेट कर सकते हो, ठीक है। तो this are the operation for a given table. अब यहाँ पे क्या ये हमारे पास एफिशिएंट है, क्या हमारा ये एफिशिएंट सोल्यूशन है? एफिशिएंट जब भी data structure में आए इसका मतलब क्या होता है, है ना, टाइम और स्पेस क्या हो, मिनिमम आपके पास हो। टाइम और स्पेस आपके पास क्या हो, मिनिमम हो, है ना। तो यहाँ पे क्या टाइम ऑब्वियस बात है मिनिमम है, टाइम नहीं, ठीक है। इसका और भी एग्जांपल ले सकते हो, जैसे मान लो आप प्ले स्टोर पे जाते हो तो प्ले स्टोर पे आपके रिक्वायरमेंट क्या होती है, आप बताओ, मिनिमम आपके पास स्पेस में वो आपके पास ऐप हो, ठीक है, या फिर आपके पास मिनिमम स्पेस होगा तो ऑब्वियस बात है मिनिमम टाइमिंग में आपके पास वो डाउनलोड हो सकता है। वो अलग चीज़ें इंटरनेट स्पीड पे भी डिपेंड करेगा। बट यहाँ पे क्या आपके पास मेनली क्या होता है, लाइन ऑफ कोड क्या हो, मिनिमम आपके पास हो। तो यहाँ पे क्या है, ये एफिशिएंट है ना। एफिशिएंट क्या आपके पास है, एफिशिएंट है। एफिशिएंट का मतलब क्या है कि अगर मैं कोई ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ तो ऑब्वियस बात है क्या है, ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। तो क्या इससे बेटर सोल्यूशन है, क्या क्या आप इस स्ट्रक्चर को दूसरे फॉर्मेट में चेंज कर सकते हो? आंसर इज़ यस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सेम स्ट्रक्चर को, है ना, सेम स्ट्रक्चर को मैं इस टाइप का मैं अगर लिख दूँ यहाँ पे, ठीक है, ये स्पोर्ट्स ठीक है, स्पोर्ट्स में यहाँ पे मैंने दे दिया आपके पास लेट सपोज क्रिकेट, फुटबॉल, ठीक है, फुटबॉल, टेनिस और भी जो भी आपके पास अदर स्पोर्ट्स आपके पास हैं। और क्रिकेट के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे आपके पास जैसे प्लेयर का नाम हमने लिख दिया, ठीक है, फुटबॉल के कॉरस्पॉन्डिंग हमने फुटबॉल का नाम लिख दिया, टेनिस के कॉरस्पॉन्डिंग हमने टेनिस का नाम आपके पास लिख दिया, ये ठीक है। तो ये क्या हो गया आपके पास प्लेयर नेम हो गए। तो ऑब्वियस बात है, आप देखो यहाँ पे है ना, अगर कोई भी जैसे आप सर्च करोगे, ठीक है, कोई भी अगर स्पोर्ट्स पर्सन का नाम या कोई कहाँ से बिलोंग करता है, तो वो ऑब्वियस बात है this is the better solution. ये आपके पास क्या होगा, बेटर सोल्यूशन होगा। जैसे आप फाइव हंड्रेड पे क्रिकेट होगा या टेनिस होगा, तो ऑब्वियस बात है स्पोर्ट्स में जाओगे, फिर टेनिस में जाओगे, फिर कॉरस्पॉन्डिंग आप यहाँ से आप सर्च कर सकते हो। तो हम ये, हमने ये बताया कि ये गिवन था हमारे पास, इसको हमने क्या किया, दूसरे है ना अदर से है ना, अदर मेथड से क्या किया हमने, ऑर्गेनाइज किया है ना, जिसके थ्रू यहाँ पे कोई भी आपके पास सर्चिंग ऑपरेशन या फिर कोई भी ऑपरेशन आप परफॉर्म करते हो, चाहे ऐड करना हो, चाहे डिलीट करना हो, चाहे अपडेट करना हो, तो वहाँ पे आपके पास क्या था, यहाँ पे काफ़ी डिफ़िकल्ट था या फिर टाइम कंज्यूमिंग था, बट यहाँ पे हम ईजिली तरीके से कर सकते हैं। तो this is called as a data structure, है ना। ये क्या है आपके पास data structure है। तो ये गिवन था, इस गिवन data structure को हमने ऑर्गेनाइज कर दिया बेस्ट वे में, जिसके थ्रू हमारा ऑपरेशन जो भी ऑपरेशन आपके पास है वो इजी हो गया, ठीक है। तो दिस है ना, this data structure is called as a tree data structure. देखो फॉर वन प्रॉब्लम, देखो ये प्रॉब्लम के लिए यहाँ पे भी सर्च कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो, बट काफ़ी टाइम लगेगा। बट अगर आप इसी डेटा को इस वे में ऑर्गेनाइज कर लोगे आप, तो यहाँ पे टाइम और आपके पास काफ़ी कम लगेगा आपके पास, ठीक है। दिस इज़ स्मार्ट वे है ना, स्मार्ट वे में आपके पास। और इस data structure को हम बोलते हैं ट्री data structure. तो आपने data structure अब पढ़ोगे तो data structure different different types के होता है, प्रिमिटिव और नॉन प्रिमिटिव। नॉन प्रिमिटिव में लीनियर और नॉन लीनियर। तो हमने जो बताया दिस इज़ द ट्री, और इंटायर data structure में यही आपके पास पढ़ना है। तो जैसे कोई पूछता है इंटीजर आपके पास data structure, yes, int x, x क्या करता है आपके पास है ना, इंटीजर टाइप के डेटा को स्टोर करता है, ठीक है। जिस, जित, जितना भी इसका रेंज होगा वो आपके पास यहाँ पे वैल्यू स्टोर कर लेगा आपके पास, ठीक है। तो data structure मतलब क्या है, उसको स्टोर करना और ऑर्गेनाइज करना। जैसे x की वैल्यू 45.5 आएगा तब तो ये बेस्ट नहीं होगा ना, फ्लोट उसके लिए बेस्ट होगा आपके पास, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखो कई सारे डेफिनेशन आपके पास है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक डेफिनेशन आपके पास लिखा है, ठीक है, उसको आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये देखो just what is data structure and why we required. देखो कुछ पॉइंट्स यहाँ पे देखना आपके पास। data structure क्या है, एक ऐसा मेथड है जो कि ऑर्गेनाइज करना है। क्या करना है आपके पास, ठीक है, ऑर्गेनाइज आपके पास करना है। एक सेकेंड जस्ट होल्ड ऑन, ठीक है, आपके पास data structure क्या है, आपके पास एक ऐसा मेथड है जिसमें हमने क्या किया, ऑर्गेनाइज किया with large amount of a data. हमने क्या बनाया आपके पास, हमारे पास यही था ना, और इसमें क्या था, लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा, और इसको हमने इस फॉर्मेट में क्या किया, ऑर्गेनाइज कर दिया, और वो भी क्या किया, एफिशिएंट वे में होना चाहिए। तो data structure ऐसा मेथड है जिसमें हमें ऑर्गेनाइज करना है, ठीक है, आपके पास क्या करना है, ऑर्गेनाइज करना है आपके पास, ठीक है, विथ एफिशिएंट, है ना। एफिशिएंट का मतलब ये है कि टाइम और स्पेस क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए आपके पास। और वो भी क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कोई भी ऑपरेशन मैं परफॉर्म करूँगा तो हमें ईजिली तरीके से हो जाए। ईजिली मतलब यहाँ पे टाइम, टाइम ज़्यादा नहीं लगे आपके पास, ठीक है। तो मेन वर्ड data structure के डेफिनेशन में क्या है कि ऑर्गेनाइज, ठीक है, और कई बार स्टोर भी होता है आपके पास, ठीक है, organize and store of the large amount of a data, ठीक है। तो this is called as a data structure. तो एक बार थोड़ा सा कमेंट करके आप लोग बताना कि क्या समझ आए कि नहीं, ठीक है। इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो आप लोग।